स्टूडेंट्स, ये जो वीडियो है ये राइनिया का पार्ट थ्री है। इस वीडियो के अंतर्गत अपन देखेंगे कि राइनिया में किस प्रकार की बीजाणुधानियाँ पाई जाती थी, किस प्रकार का युग्मकोद्भिद मिलता था और कुछ जो प्रिमिटिव करेक्टर्स थे वो अपन देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहली चीज़ कि बीजाणुधानियाँ किस तरह की बीजाणुधानियाँ थी। तो सबसे पहले आप एक बार राइनिया का थोड़ा सा डायग्राम देखें वापस से। ये राइनिया का चित्र था, तो इसमें ये तो था उसका प्रकंद, ये वाला हिस्सा तो राइनिया का प्रकंद था। ये जो ऊपर की ओर उठा हुआ है ये इसका वायवीय अक्ष था और ये वायवीय अक्ष पे अपन ने ये देखी थी, ये जो दिख रही हैं इस तरीके की संरचना, ये ये क्या है, ये जो नाशपाती की सी आकृति की है, ऊपर से सक्रिय और नीचे से चौड़ी, ये इसकी बीजाणुधानियाँ थी। तो ये ऊपर के जो शीर्ष हैं, जो नुकीले किनारे हैं, उनके ऊपर पाई जा रही हैं। ये तो विनवोगेनाई में, और ऐसी स्थिति अपन ने मेजर में देखी थी, मेजर में भी ये जो शीर्ष भाग थे उन पे ये बीजाणुधानियाँ पाई जाती थी। तो अपन ने वायवीय अक्ष की संरचना देख ली है, प्रकंद की देख लिया, इनकी इंटरनल सेक्शन देख लिया है, काटते हैं तो क्या चीज़ नज़र आती है। अब ये आखिरी चीज़ बच गई है जो है बीजाणुधानी, तो इनके बारे में अपन इस वीडियो के अंतर्गत पढ़ेंगे। ये जो बीजाणुधानियाँ थी वो कुछ वायवीय अक्षों के शीर्ष पर बेलनाकार या अंडाकार संरचना पाई जाती थी। ये संरचना बीजाणुधानी कहलाती थी। एक सिरे पर एक ही अवृंत बीजाणुधानी थी। बीजाणुधानी के नीचे कोई वृंत वृंत नहीं था, जैसे ये अक्ष है तो वायवीय अक्ष का जो सिरा है नुकीला, उस नुकीले सिरे के ऊपर ये बीजाणुधानी मिलती थी। बीजाणुधानी का आधारीय भाग तो चौड़ा था और उसके अंतस्थ सिरे नुकीले थे, तो ये निचला हिस्सा तो चौड़ा इस तरीके से और ऊपरी सिरा जो है वो बीजाणुधानी का वो नुकीला था था क्योंकि ये एक फॉसिल प्लांट है। इसके अलावा जैसे अपन ने राइनिया दो प्रजाति हैं, आपको पता है, एक तो मेजर और एक विनवोगेनाई। तो जो मेजर की बीजाणुधानियाँ थी वो करीब बारह एम एम लंबी थी, यानी लंबाई उनकी ज़्यादा थी, और उनका व्यास या डायमीटर जो था वो चार एम एम था। बीजाणुधानियों की भित्ति जो थी वो काफ़ी मोटी थी, बहुत मोटाई लिए हुए थी भित्ति। और उस भित्ति को जब अपन ने बाहर से भीतर की ओर देखा, जैसे ये बीजाणुधानी है, अब मान लिया अपन ने सेक्शन काटा और देखा कि बाहर सबसे बाहर कौन सी परत है, उसके अंदर कौन सी और उसके अंदर कौन सी है, तो बाहर से भीतर की तरफ जब अपन देखते हैं तो उसकी भित्ति बहुत मोटी थी और तीन, तीन सुस्पष्ट स्तरों की बनी हुई थी, तीन परत पाए जाते थे। जैसे अपन एंथर होता है, एंथर की काट भी अपन काटते हैं तो बाहर देखते हैं आ, सबसे बाहर कौन सी परत है, फिर उसके बाद कौन सी है, जैसे मध्य स्तर है, टैपीटम है, इस तरह से परतें। तो बाएँ त्वचा है। तो वही चीज़ यहाँ पर है, बीजाणुधानी के केस में भी वो देखी गई कि तीन स्तरों में बटी हुई थी बीजाणुधानी की भित्ति। सबसे बाहर वाला जो स्तर था, यहाँ मैं लिख देती हूँ, अपन राइनिया के बारे में पढ़ रहे हैं सारा कुछ। तो जो सबसे बाहर वाला स्तर था, सबसे बाहर, जैसे आपने सेक्शन काटना उसको शुरू किया, सेक्शन काट कर जब आपने माइक्रोस्कोप में लगा के देखा तो सबसे जो उसकी आउटर परत थी, आउटर सबसे बाहर वाली, वो एपिडर्मिस थी। और यह जो एपिडर्मिस थी ये भी मोटी उपचर्म यानी क्यूटिकल से ढकी हुई थी। सबसे बाहर क्यूटिकल होगी जो रक्षा करेगी उसकी, जल की हानि वगैरह से रोकेगी। उसके भीतर वाली जो परत होगी वो एपिडर्मिस होगी। एपिडर्मिस के भीतर अपन चलते हैं तो मध्य स्तर होते हैं, मिडिल लेयर होती है। मिडिल लेयर जो है वो तीन स्तरों से बनी हुई है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। यानी सबसे बाहर क्यूटिकल, क्यूटिकल के अंदर एपिडर्मिस, एपिडर्मिस के अंदर वन टू थ्री, तीन परतें किसकी हैं? ये तीनों परतें हैं मिडिल लेयर की या मध्य स्तर कहलाती हैं। तो तीन कोशिकीय मध्य स्तर थे। सबसे जो भीतरी स्तर था, इस मिडिल लेयर का जो सबसे भीतरी स्तर था वो पतली भित्ति वाली गोलाकार कोशिकाओं से बना हुआ था जो टेपिटम की तरह कार्य करती थी। टेपिटम का कार्य आप लोग जानते हैं, टेपिटम का कार्य विकसित हो रहे बीजाणुओं को पोषण प्रदान करना होता है, तो यही काम इसका भी था। तो ये चित्र है, ये बीजाणुधानी इस तरह दिख रही है, बाहर से भीतर अपन जा रहे हैं तो ये देखो ये पर टेपिटम बता रखी है इसने, ये है टेपिटम और अंदर ये सब क्या दिख रहे हैं आपको, बीजाणु दिख रहे हैं। अब एक खास चीज़ है जो अपन को नजर आ रही है, जितने भी बीजाणु हैं ये अंदर ये गोल गोल जो बने हुए हैं, जितने बीजाणु हैं सब एक समान आकार के हैं और सब आकृति में भी एक जैसे ही हैं, यानी ऐसे ऐसी आकृति के सब एक जैसे हैं, समान आकार के, यानी होमोस्पोरस है ये। इस तरीके की स्थिति, समबीजाणविक प्रकार का वंश है ये। तो अब अपन देखते हैं स्फुटन की विधि देखना चाहा तो स्फुटन की विधि का तो कोई भी स्पष्ट प्रमाण जो है वो संरचना से ज्ञात नहीं होता था, तो पता नहीं लगा पाए वैज्ञानिक कि स्फुटन किस प्रकार से होता होगा। धानी में बहुत सारे बीजाणु पाए जाते थे ये देखा गया, और सारे बीजाणु क्या थे, चतुष्क में व्यवस्थित थे, यानी चार चार का टेट्राड था शुरू में, जिससे स्पष्ट ये मालूम पड़ जाता है कि अर्धसूत्री विभाजन के परिणाम स्वरूप ही बने हैं कि बीजाणु मातृ कोशिका होगी, उसमें अर्धसूत्री विभाजन हुआ होगा। अर्धसूत्री विभाजन से हर बीजाणु मातृ कोशिका से कम से कम जो चार हैं, चार बीजाणु बने हुए होंगे। तो राइनिया जो है वो समबीजाणविक था। समबीजाणविक का मतलब जितने भी बीजाणु थे वो सब एक प्रकार के थे। जैसे अपन सिलेजिनेला पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे वो एक विषम बीजाणविक वंश है। सम और विषम में क्या अंतर है? यदि सारे बीजाणु जितने भी बन रहे हैं उस प्लांट पे वो सारे एक जैसे हैं तो वो वंश समबीजाणविक होता है। विषम कौन सा होता है, जैसे सिलेजिनेला की बात कर रहे हैं अपन, तो उसमें क्या होगा, कुछ बीजाणु जो होंगे वो आ, मादा पादप के ऊपर बनेंगे तो वो गुरु बीजाणु होंगे या फिर आकार में बड़े होंगे, गुरु बीजाणु कहलाएँगे। और कुछ बीजाणु आकार में छोटे होंगे, उनमें थोड़ा और डिफरेंस भी होगा, वो लघु बीजाणु कहलाते हैं जो कि नर पादप के ऊपर बनते हैं। तो यानी नर का जो बीजाणु है वो तो लघु बीजाणु है, जो मादा का बीजाणु है वो गुरु बीजाणु है। तो ये यदि डिफ्रेंशिएशन पाया जा रहा है, ये विभेदन यदि पाया जा रहा है तो वो होते हैं विषम बीजाणविक वंश। लेकिन ऐसा कुछ भी राइनिया में नहीं होता है। जैसे लाइकोपोडियम है, इक्विसीटम है, राइनिया है, ये सब समबीजाणविक वंश है जिसमें केवल एक ही प्रकार के बीजाणु बनते हैं। सारे बीजाणु देखने में भी एक से होते हैं, सारे बीजाणुओं का आकार भी एक सा ही होता है, आकार आकृति सब एक जैसी होती है, तो ये समबीजाणविक है। बीजाणुओं का जो डायमीटर था वो करीबन 40 म्यू था और इनकी जो बीजाणुओं की भित्ति थी वो काफ़ी मोटी थी। जैसे बीजाणु है तो इसकी जो वॉल है, ये वॉल भी काफ़ी मोटी थी। और बीजाणुधानी का जो परिवर्धन होता था, मतलब जो डेवलपमेंट हुआ है, बीजाणुधानी बनी जो है वो सुबीजाणुधानीय प्रकार से डेवलपमेंट हुआ है। सुबीजाणुधानीय का क्या मतलब होता है, इंग्लिश में इसके लिए एक शब्द होता है, इसको कहते हैं यू स्पोरेंजिएट प्रकार का, you sporangiate development कहलाता है। इसका मतलब क्या होता है, जब किसी संरचना का विकास ग्रुप ऑफ सेल्स मतलब कोशिकाओं के एक समूह से होता है, जैसे एक तो मान लीजिए कोई स्ट्रक्चर एक ही कोशिका से बन रही है, सिंगल सेल से उस पूरी संरचना का विकास हो रहा है, तो वो डेवलपमेंट लेप्टोस्पोरेंजिएट प्रकार का कहलाता है। वहीं यदि किसी संरचना का विकास कोशिकाओं के एक समूह से हो रहा है, ग्रुप ऑफ सेल्स से हो रहा है, मोर देन वन सेल किसी स्ट्रक्चर को बनाने में योगदान देती है, तो वो जो डेवलपमेंट होता है वो यूस्पोरेंजिएट प्रकार का होता है। ये आगे आपको समझ में आएगा। फिलहाल आपको सिर्फ इतना ही जानना है कि राइनिया की बीजाणुधानी का जो परिवर्धन होता है वो सुबीजाणुधानीय प्रकार का होता है। तो इस वीडियो में आज अपन इतना ही जानते हैं, इसके बाद की जो नेक्स्ट चीज़ है वो नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। Thank you.